शुरू करना चाहता हूँ। आशा करता हूँ आप में से कुछ लोगों ने कहानी सुनी भी होगी, पढ़ी भी होगी और एक रियल घटना है और एक रियल जीवन की, एक वास्तविक जीवन की एक कहानी है। ये कहानी विलियम कोलगेट की है, जो अठारह सौ सतासी में उन्होंने अठारह सौ अठारह सौ तिहत्तर में विलियम कोलगेट ने जो कोलगेट पेस्ट है, जिसको आप और मैं बहुत समय से इस्तेमाल करते हैं, ये कहानी उनकी है कि उन्होंने इसकी शुरुआत जो है अठारह सौ तिहत्तर में कोलगेट पेस्ट की शुरुआत की। और 16 साल की उम्र में जब विलियम कोलगेट 16 वर्ष के थे तो एक बार जब वो यात्रा कर रहे थे तो एक नेवल ऑफिसर से उनकी मुलाकात हुई और उन ऑफिसर ने, उन अधिकारी ने विलियम कोलगेट को एक सजेशन दी कि जैसे आप अपने व्यवसाय को शुरू करने जा रहे हैं, अपने काम को शुरू करने जा रहे हैं, हालांकि जो विलियम कोलगेट हैं उन्होंने शुरुआत में साबुन और साबुन बेचने की शुरुआत की और धीरे-धीरे साबुन के साथ मोमबत्तियाँ, ये उन्होंने अपना व्यवसाय शुरू किया। पर धीरे-धीरे उन्होंने कोलगेट जो है, कोलगेट पेस्ट की शुरुआत की 1873 में। और जब उस नोबेल ऑफिसर ने उन्हें एक सजेशन दी, उन्होंने कहा कि आप अगर अपने व्यवसाय में, अपने कार्य में सफल होना चाहते हैं तो एक सिद्धांत को अपने जीवन में लागू करें और अगर आप इस सिद्धांत को लागू करेंगे तो परमेश्वर आपको बहुत आशीष देगा। तो वो सिद्धांत उस अधिकारी ने उन्हें बताया कि आपको अपने कार्य में जब आप अपना व्यवसाय शुरू कर रहे हैं उसका दसवां अंश यानी दसवां अंश दान भेंट देने में विश्वास योग्य रहे। और विलियम कोलगेट अपनी कहानी में इस प्रकार से कहते हैं कि जैसे उन्होंने अपना व्यवसाय शुरू किया, धीरे-धीरे उनका जो व्यवसाय है उन्नति करने लगा और फिर उन्होंने अपना दसवां जो है कलीसिया में देना शुरू किया धीरे-धीरे, और उनका जो कोलगेट पेस्ट का व्यवसाय है वो और बढ़ने लगा और उन्होंने 20% देना शुरू किया।
और कुछ साल के बाद उनका व्यवसाय और बढ़ा, उन्होंने 30% देना शुरू किया और परमेश्वर ने और आशीष विलियम कोलगेट के व्यवसाय को दिया। फिर उन्होंने 40% देना शुरू किया और ऐसे ऐसे करते करते विलियम कोलगेट जो है अपने व्यवसाय का पचास प्रतिशत, पचास प्रतिशत जो है दान चर्च में देना उन्होंने आरंभ किया। और परमेश्वर ने ऐसा अनुग्रह और आशीष विलियम कोलगेट के व्यवसाय को दिया। आज भी यह व्यवसाय जो है निरंतर चल रहा है और यह व्यवसाय जिसे हम कोलगेट के नाम से भी जानते हैं और कोलगेट पामोलीव कंपनी आज भी जीवित है और आज भी विकास और विकसित हो रही है। और 200 से ज़्यादा कंट्रीज में ये जो व्यवसाय है ये चल रहा है। और कोलगेट हम सभी इससे परिचित हैं कि कोलगेट की शुरुआत जो है 1873 में विलियम कोलगेट के द्वारा की गई और आज भी ये पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है। तो ये कहानी एक वास्तविक कहानी है उस शख्स की जिसने परमेश्वर के सिद्धांत का पालन किया और प्रभु ने ऐसी आशीष दी कि अभी भी वो आशीष कभी खत्म नहीं होती। तो ये जो सिद्धांत है देना, ये बिब्लिकल सिद्धांत है और परमेश्वर ने सिद्धांत हर एक मानव जाति के लिए दिया है। एक यूनिवर्सल सिद्धांत है जिसे हम एक विश्वव्यापी सिद्धांत भी कह सकते हैं। ये कोई एक पार्टिकुलर रिलीजन के लिए नहीं है कि हम क्रिश्चियन हैं, हम इसका पालन करेंगे, हम ही आशीष पाएंगे, ऐसा नहीं है। जो भी मानव जाति, जो भी मनुष्य इस सिद्धांत का पालन करेगा वो आशीष पाएगा। और हर एक मजहब में, हर एक धर्म में भी आप ये पाते हैं कुछ लोग जो दान देते हैं, उपहार के रूप में देते हैं, परमेश्वर उन्हें आशीष देता है। शायद आपने, इवन हम सब ने जो गुरुद्वारा के बारे में भी सुना होगा, गुरु नानक की कहानी भी सुनी होगी। उनके पिता ने एक बार उन्हें 20 रुपए दिए और कहा, बेटा ऐसा काम करो जो कभी ख़त्म ना हो इस 20 रुपए के द्वारा। और उन्होंने वो लंगर का काम शुरू किया, वो आज भी पूरे विश्व भर में ये लंगर का काम जारी है। तो ये सिद्धांत जो है देने का एक यूनिवर्सल सिद्धांत है और परमेश्वर से आशीष देता है। और Bible हमें क्या इसके बारे में सिखाती है? जब आप कुरिन्थियों की पत्री में जाएंगे 16 अध्याय में, 16 अध्याय में प्रेरित पौलुस जो है सिद्धांत को, इस सिद्धांत को कलीसिया को याद दिला रहा है।
पहला कुरिन्थियों उसका सोलह अध्याय, उसके कुछ पद मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूं, ध्यानपूर्वक आप सुनना। पहला कुरिन्थियों उसका सोलह अध्याय इस प्रकार से लिखा है, अब उस चंदे के विषय में जो पवित्र लोगों के लिए किया जाता है, जैसी आज्ञा मैंने गलातियों की कलीसिया को दी वैसे ही तुम भी करो। सप्ताह के पहले दिन तुम में से हर एक अपना आमदनी के अनुसार कुछ अपने पास रख छोड़ा करे कि मेरे आने तक चंदा न करना पड़े। और अब जब मैं आऊंगा तो तुम्हें, तुम चाहोगे उन्हें भी चिट्ठियां देकर भेज दूंगा कि तुम्हारा दान यरूशलेम पहुंचा दे। और यदि मेरा भी जाना उचित हुआ तो मेरे साथ जाएंगे। यहां पर प्रेरित पौलुस जो है कलीसिया को दान और दशमांश के बारे में उत्साहित कर रहा है कि आपको अपनी भेंट जो है सप्ताह में इकट्ठा करते हुए ये भेंट जो है यरूशलेम पहुंचानी है। अब मेरा सवाल है, क्यों प्रेरित पौलुस जो है यरूशलेम के लिए इस दान और भेंट को इकट्ठा कर रहा है? क्या कारण है? प्रेरित पौलुस गलातियों की, गलातियों की पत्री को या गलातियों की कलीसिया को, मकदुनिया की कलीसिया को, कुरिन्थियों की कलीसिया को उत्साहित कर रहा है और कह रहा है कि अपने सप्ताह का जो दान है इकट्ठा करके यरूशलेम में भेजो। क्यों भेजना चाह रहा था? हालांकि इसके बारे में जब आप पढ़ते हैं, यरूशलेम में ये छियालीस एडी की बात है, यानी पहली शताब्दी की बात है। यरूशलेम में बहुत सारा घोर संकट आया था, अकाल भी पड़ा था, साथ ही वहां पर सताव बहुत ज्यादा हो रहा था और कलीसिया गरीबी से होकर के गुजर रही थी, सताव से होकर के गुजर रही थी और सामाजिक समस्याओं से होकर के गुजर रही थी। यहूदी उन्हें बिल्कुल निग्लेक्ट कर रहे थे, क्योंकि जो यहूदी लोग मसीह बन गए थे उन्हें अपना नौकरी मिल रही थी, ना उनके लिए खाने पीने की जरूरतें पूरी हो रही थी। तो सताव चारों तरफ से ऐसी चुनौती के समय में प्रेरित पौलुस जो है कलीसिया के लिए भेंट और दशमांश इकट्ठा करके यरूशलेम भेज रहा है। और ये जो है कलीसिया को एक चीज जो है प्रेरित पौलुस सिखाना चाहता था, वो ये कि जब हम लोग दुख में रहते हैं, जब कष्टों में रहते हैं, जब मुश्किलों में रहते हैं, हम सब लोगों को हमारी जो मेन कलिसिया है, हमारी जो रूट है, हमारी जो जड़ है, जहाँ से मसीहत की शुरुआत हुई यरूशलेम, हमें उनका सहयोग करने की आवश्यकता है। हालाँकि यहूदी और अन्य जातियों कलीसिया में भेदभाव था बहुत पहले से, क्योंकि जो यहूदी मसीह बन गए थे वो अन्य जाति मसीहों को जो है महत्व तो नहीं देते थे उतना। पर प्रेरित पौलुस इस भिन्नता का भी खंडन करना चाह रहे हैं कि हम सभी लोग भले कुरिन्थियों में एक छोटा सा एक कलीसिया है, अलग है, दूर है, एक समुदाय की कलीसिया है, लेकिन हमारी रूट जो है, हमारी जड़ है यरूशलेम से जुड़ी हुई है। हम यरूशलेम से हमारा जो मेन रूट है वहां से जुड़ी हुई है। तो प्रियो, मैं आपको जो उत्साहित आज करना चाहता हूं ये है कि आप और मैं भले हिमाचल के पहाड़ियों में रह करके प्रभु की सेवकाई कर रहे हैं, विभिन्न जगहों में, हमारे रोहडू क्षेत्र में है, शिमला रीजन में है, और सोलन में है, कुल्लू क्षेत्र में है, डमटाल क्षेत्र में है, तो विभिन्न जिलों में रह करके प्रभु की हम सेवकाई कर रहे हैं। लेकिन आपकी मेरी रूट जो है वास्तविकता में बिलीवर्स चर्च के द्वारा मेट्रोपॉलिटन की सेवकाई और उनके दर्शन और उनके विजन के द्वारा हम तक परमेश्वर ने इस आशीष को पहुंचाया और इसके द्वारा हम प्रभु की सेवकाई में आगे बढ़ रहे हैं। और केरला जो फर्स्ट सेंचुरी में कलीसिया की शुरुआत हुई संत थोमा के द्वारा, और उसी कलीसिया का आप में भाग है। तो जब इस समय युद्ध असेंबली के माध्यम से या विभिन्न कलीसिया की एक्टिविटीज जो होती है उसके माध्यम से आप और मैं भी प्रेरित पौलुस के समान कलीसियाओं को हर एक दूसरे को मैं भी उत्साहित करना चाहता हूँ कि आप भी इस समय हम सबों का सहयोग करने के लिए अपना योगदान दें। और ये एक यूनिवर्सल प्रिंसिपल है देना। और जब आप और मैं जैसे जवानों के लिए एक बहुत बड़ी असेंबली वहाँ पर रखी जा रही, हजारों लोग वहाँ पर आएंगे तो लाखों और नियर अबाउट करोड़ के करीब ये एक्सपेंस जाएगा। तो उसके लिए हम सब लोग एक दूसरे की जब मदद करेंगे तो ये असंभव काम है, संभव हो पाएगा। और इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि हमारे प्रिय भाई बहनों को परमेश्वर का प्रेम और परमेश्वर का स्पर्श, परमेश्वर के दर्शन, परमेश्वर का विजन उन तक पहुंच सके। और यही एक ऑब्जेक्टिव है इस असेंबली का। तो इसके लिए आप सभी हमारा सहयोग भी करें और सहयोग कर रहे हैं उसके लिए मैं तहे दिल से आप सबों को धन्यवाद देता हूँ। परमेश्वर विश्वास योग्य है, वफादार है। जैसे विलियम कोलगेट जो विश्वास योग्य रहा अपने देने में, परमेश्वर ने उसे ऐसी आशीष दी और आज भी ये जो कोलगेट कंपनी आज भी जीवित है। तो देने से कभी कोई गरीब नहीं होता और ये बिब्लिकल सिद्धांत है। और प्रेरित पौलुस कलीसिया की एकता में एकता को याद दिलाता है कि हम विभिन्न जगहों में रहते हुए भी हम सब एक हैं। और हम एक हम कैसे प्रकट होंगे? जब दुख में, मुश्किल में जब हम सहयोग करेंगे तभी जाके हम इस चीज़ को अपने एक्शन के द्वारा प्रकट कर सकते हैं कि हम भी इस बड़े कलीसिया के भाग हैं। तो आप और मैं प्रेरित पौलुस समय ये उत्साहित करना चाह रहा था कि कुरिन्थियों, आप दूर दराज यरूशलेम से हैं, लेकिन आप यरूशलेम कलीसिया के भाग हैं। तो यही उत्साहित मैं आपको आज करना चाहता हूँ कि हम हिमाचल के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में क्यों ना हो, लेकिन आप और मैं बिलीवर्सटन चर्च के भाग हैं और हमारा परिवार जो है बहुत बड़ा परिवार है, तो उसको हम इस असेंबली में देखने पाएंगे कि कितना बड़ा परिवार हमारा है। तो एक अपॉर्चुनिटी हम सबों के लिए। तो परमेश्वर इस वचन के द्वारा हमें आशीष दे और हमारी मदद करे कि इस चीज़ को हम पर्सनली अनुभव करने पाएंगे अभी इस असेंबली में कि हम कितना बड़ा परिवार हमारा है। पूरे भारतवर्ष में और विश्व भर में बिलीवर्सटन चर्च की कलीसिया बहुत बड़ी कलीसिया, हम एक छोटे कलीसिया का हिस्सा नहीं है, बहुत बड़ी कलीसिया है। और ऐसे समय में जब हम एक दूसरे का सहयोग करेंगे तो परमेश्वर और आशीष हमें देगा। प्रेरित पौलुस यही कलीसिया को उत्साहित कर रहा है कि दुख में, मुश्किल के समय में सहयोग करें और प्रभु हमें आशीष देंगे। तो प्रभु इन वचनों के द्वारा हमें आशीष दे और हमारी मदद और सहायता करें कि असेंबली हम सबों के लिए, हमारे जवान भाई बहनों के लिए और हमारी कलीसिया के लिए, वो पूरे भारतवर्ष के लिए, यूनिवर्स के लिए अनुग्रह और आशीष का कारण बने और प्रभु का राज्य बढ़ता चला जाए, जैसे आरंभिक कलीसिया से अभी तक पहुंचा है, आगे भी पहुंचेगा। प्रभु इन वचनों के द्वारा हमें आशीष दे।